Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, mbbs के लिए ऑल इंडिया का special stray vacancy round seat matrix जारी हो चुका है इसके लिए, और इसमें mbbs की जो government की सीट्स हैं वो टोटल 68 सीट्स हैं, यानी कि 68 से सीट्स government की हैं और टोटल 156 सीट्स हैं इसमें। तो मैं आपको इस वीडियो में category wise seats बताऊंगा government की कितनी है, ताकि आपको Choice fill करने में हेल्प मिलेगी। ओपन कैटेगरी की अलग सीट्स बताऊंगा, ओबीसी, एससी, एसटी इन सब की government सीट्स अलग बताऊंगा, और इसके बाद में डीम्ड यूनिवर्सिटी, एनआरआई की कितनी सीटें हैं इसमें, डीयू की कितनी सीटें हैं। तो एक बार हम सबसे पहले ये देख लेते हैं टोटल seat, और उसके बाद मैं कॉलेज वाइज आपको vacant seat बता देता हूं यहाँ पर। तो सबसे पहले जो टोटल सीटें हैं, टोटल जो इस स्पेशल stray round के लिए सीटें हैं वो 156 सीट्स हैं 80 कॉलेजेज में। इसमें शामिल हैं all india quota की सीट्स, ओपन की सीट्स, ओपन कोटा की और डीम्ड और डीयू कोटा की। तो इन चारों कोटा की यानी सभी टोटल सीट्स mbbs की 156 सीट्स हैं 80 कॉलेजेज में। इसी के लिए ये राउंड होगा। अब इसमें अगर हम government की देखते हैं, all india quota और ओपन seat, जिसमें एम्स, एएमयू की सीटें भी वैकेंट हैं, तो इसमें जब टोटल सीट्स देखते हैं हम दोनों कोटा की, government की, all india quota और ओपन seat, तो 68 सीट्स हैं, यानी कि 60 कॉलेजेस में 68 सीट्स government की वैकेंट है mbbs की। अब इसमें हम category wise देखें तो यूआर कैटेगरी की 36 सीट्स हैं, यानी कि यूआर कैंडिडेट 36 सीट्स के लिए एलिजिबल हैं government के लिए। ओबीसी 21, ईडब्ल्यूएस की 1 सीट्स है और एससी की 6 सीट्स हैं और एसटी की 4 seat है। तो इस प्रकार से टोटल ये 68 सीट्स government की हैं। अब इसमें डीम्ड यूनिवर्सिटी की 73 सीट्स हैं, एनआरआई की 9 seat है और डीयू कोटा की एक seat बीसी कैटेगरी की है यूसीएमएस में। तो ये तो हो गया category wise seat, government की, डीम्ड की कितनी सीटें हैं इसमें, ये मैंने आपको बता दिया है। अब मैं आपको category wise, college wise cut off बता देता हूं ताकि आपको Choice फिलिंग में सहूलियत रहेगी। तो सबसे पहले देखते हैं हम ओपन कैटेगरी की। तो ओपन कैटेगरी की 36 सीट्स है, उसमें हरियाणा के चार कॉलेजेस में, हरियाणा के चार कॉलेजेस में 6 सीट्स हैं। इसके बाद केरला के 2 कॉलेजेस में 2 सीट्स हैं और महाराष्ट्र के 3 कॉलेजेस में 3 सीट्स हैं। उड़ीसा में 1 seat है। ये सारी government की seat है, यानी all india quota और ओपन सीट्स मिला करके ये 36 seat है। पंजाब में एम्स में बठिंडा में एक seat वैकेंट है ओपन कैटेगरी में, और पंजाब के अन्य 2 कॉलेजेस में 2 seat वैकेंट हैं। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में 6 सीटें अवेलेबल हैं 6 कॉलेजेस में। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के भी कॉलेजेज में काफ़ी सीटें वैकेंट हैं। इसमें टोटल नाइन seat वैकेंट हैं तमिलनाडु में। यूपी में एक seat अवेलेबल है और सॉरी यूपी में दो seat अवेलेबल हैं, सॉरी तीन seat अवेलेबल हैं यूपी में, उत्तराखंड में एक seat अवेलेबल है, वेस्ट बंगाल में एक seat अवेलेबल है। तो ये टोटल सारी ओपन कैटेगरी की सीटें वैकेंट हैं और ये ओपन की 36 सीट्स हैं। आप इसको देख सकते हैं क्योंकि ओपन कैटेगरी के जो कैंडिडेट जब Choice fill करेंगे तो यही कॉलेजेज उनको शो होंगी। तो वीडियो को पॉज करके आप इनको एक व्हाइट पेपर पर नोट डाउन कर सकते हैं। अब बात करें ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैटेगरी की 21 सीट्स वैकेंट हैं। इसमें आंध्रा में आंध्रा में दो seat वैकेंट है, आसाम में एक है, हरियाणा में एक है, हिमाचल में एक है, केरला में छः सात seat वैकेंट हैं, केरला में टोटल सात seat वैकेंट हैं, राजस्थान में एक seat वैकेंट है। और बात करें हम तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में ओबीसी कैटेगरी में सात आठ seat वैकेंट है, इसमें सॉरी नौ seat वैकेंट है। तो इस प्रकार से ये टोटल सीटें मिलाकर के 21 सीट्स ओबीसी कैटेगरी के लिए वैकेंट हैं। अब ओबीसी कैटेगरी का कैंडिडेट ओपन seat भी ले सकता है, तो जो कैंडिडेट ओबीसी का है वो 36 seat ओपन की सीटों पर भी एलिजिबल है और ये 21 सीट्स बीसी की हैं, ओबीसी की हैं, उस पर भी एलिजिबल है। यानी कि जो ओबीसी का कैंडिडेट है वो कैंडिडेट इसमें 57 सीट्स पर वो एलिजिबल है। 57 सीट्स उसको शो होंगी जब वो Choice fill करेगा। ईडब्ल्यूएस की एक seat वैकेंट है, एसकेएम जो नलर में हरियाणा का कॉलेज है। एससी कैटेगरी की छह seat वैकेंट हैं, आंध्र प्रदेश में एक है, बिहार में एक, कर्नाटका में एक, यूपी में दो और इसके बाद में वेस्ट बंगाल में एक। तो छह seat एससी कैटेगरी की वैकेंट हैं। एसटी कैटेगरी की बात करें तो चार seat वैकेंट हैं। इन चार seat में जम्मू कश्मीर में एक है, मणिपुर में एक है, तमिलनाडु में दो seat हैं। तो इस प्रकार से चार seat एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एलिजिबल हैं। इसके जो एसटी, एससी, ओबीसी ये तीनों कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, ईडब्ल्यूएस, ये जो चारों कैटेगरी के कैंडिडेट हैं ओपन की seat भी ले सकते हैं वो 36 सीट्स पर। लेकिन एससी, एसटी और उसके बाद में जो ईडब्ल्यूएस हैं इनकी कट ऑफ काफ़ी डाउन पहले भी रहती है, इसलिए वो ओपन की seat नहीं ले पाते हैं। जिन्होंने लेनी है वो ले चुके हैं ऑलरेडी। इस राउंड में तो ऐसा ही होता है कि अपने अपने seat ही ले पाते हैं स्टूडेंट, क्योंकि उनकी कट ऑफ आगे निकल चुकी होती है। अब डीयू कैटेगरी यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए एक seat वैकेंट है यूसीएमएस में बीसी कैटेगरी के लिए। तो ये government की टोटल 68 वैकेंट जो सीटें थी मैंने आपको category wise college wise बता दी है। आप इसके अकॉर्डिंग एक व्हाइट पेज पर ये सारी कॉलेजेस लिख के उसकी प्रायोरिटी सेट कर लें कि मेरे को कौन सी कॉलेज पहले फिल करनी है, कौन सी कॉलेज बाद में फिल करनी है। तो इस प्रकार से आप ये कॉलेज फिल कर सकते हैं। तो जो वैकेंट सीटें थी उसके बारे में बता दिया, बाकी और कोई अपडेट होगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।